आज केजरीवाल के माता पिता से पूछताछ होने वाली है। दिल्ली पुलिस माता पिता से पूछताछ करेगी। केजरीवाल ने कहा कि बूढ़े और बीमार मां बाप से पूछताछ दिल्ली पुलिस करने वाली है। आपको बताएं कि पत्नी सुनीता के बयान भी दर्ज किए जा सकते हैं। जो जानकारी मिल रही है कि मारपीट के वक्त घर में मौजूद होने का दावा किया गया है और इसी वजह से अब दिल्ली पुलिस केजरीवाल के माता पिता से पूछताछ करेगी। इसके साथ ही पत्नी सुनीता के बयान भी रिकॉर्ड हो सकते हैं। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं, स्वाति मालीवाल मारपीट केस में ये बड़ा अपडेट है कि आज केजरीवाल के माता पिता से पूछताछ होगी, उनकी पत्नी के बयान भी रिकॉर्ड किए जा सकते हैं। एक और बड़ी खबर आ रही है, केजरीवाल के माता पिता ने दिल्ली पुलिस को आने का समय दे दिया है और समय ये क्या है ये आपको बता देते हैं। आज सुबह साढ़े ग्यारह बजे दिल्ली पुलिस को आने के लिए कहा गया है। स्वाति से मारपीट वाले केस में पूछताछ उन दोनों से होगी और आपको बताएं कि दिल्ली पुलिस साढ़े ग्यारह बजे केजरीवाल के घर पहुंचेगी, क्योंकि केजरीवाल के माता पिता की तरफ से समय दिया गया है दिल्ली पुलिस को। और एक और बड़ा अपडेट आपको दे, केजरीवाल के परिवार से पूछताछ पर आम आदमी पार्टी भड़की, केजरीवाल के मां बाप को परेशान किया जा रहा है। देखिए, आम आदमी पार्टी की तरफ से स्टेटमेंट दिया गया है कि सी एम के मां बाप को प्रताड़ित करने की कोशिश हो रही है, जनता बूढ़े मां बाप के अपमान का बदला लेगी। आम आदमी पार्टी का यह कहना है कि केजरीवाल के माता पिता को इस मामले में जानबूझकर परेशान किया जा रहा है।
राजनीति में इतनी दुर्भावना मैं समझता हूं पहले कभी इस देश के लोगों ने नहीं देखा होगा। केजरीवाल से लड़ते लड़ते केजरीवाल से के प्रति अपने मन में दुर्भावना इतनी बढ़ा ली है प्रधानमंत्री जी ने कि उन्होंने अब अरविंद केजरीवाल के बूढ़े और बीमार माँ बाप को नोटिस भेजकर बुलाया है। दिल्ली पुलिस के द्वारा उनको अपमानित करने की योजना बनाई है, उनके बूढ़े माँ बाप को तंग करने की, परेशान करने की एक ऐसी कोशिश की है जिसकी जितनी निंदा की जाए कम है।
इन पचासी साल के बीमार बुजुर्गों ने swati maliwal पे हाथ उठाया। क्या ये लगता है भारतीय जनता पार्टी को? क्या ये लगता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को? क्या उनको ये लगता है कि वो swati maliwal जी जो सोफे पे ठाठ से बैठी हुई हैं, पुलिस वालों को धमका रही हैं, ललकार रही हैं, नौटंकी करने का ड्रामा कर रही हैं, क्या उन swati maliwal जी पे पचासी साल के बुजुर्गों ने हमला किया?
और चलिए अब आपको बता देते हैं कि सी एम हाउस में swati maliwal से हुई मारपीट मामले की अब तक की पूरी टाइमलाइन क्या रही है, क्या उस दिन हुआ था।
आपको बताएंगे। और इस बीच बड़ी खबर यह है कि swati maliwal ने केजरीवाल का बयान भी रिकॉर्ड करवाया था, लेकिन जो उस दिन हुआ था वो आपको बता रहे। देखिए, स्वाति मालीवाल से सीएम हाउस में मारपीट का आरोप लगाया गया। खुद स्वाति मालीवाल ने यह बात कही कि उनके साथ मारपीट की गई। तेरह मई के दिन क्या कुछ हुआ था आपको बताएं कि साढ़े नौ बजे के आसपास का समय स्वाति मालीवाल ने बताया था कि जब उनके साथ मारपीट हुई थी, और तेरह मई को पूरा टाइमलाइन क्या रहा था वो आपके सामने हमने रखा है। अब चौदह मई के दिन क्या हुआ था, आप सांसद संजय सिंह ने कबूलनामा किया और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने ये माना कि मारपीट की गई थी। सोलह तारीख को स्वाति की शिकायत पर विभव पर केस दर्ज किया जाता है। सत्रह तारीख को मजिस्ट्रेट के सामने स्वाति के बयान रिकॉर्ड किए जाते हैं, उनके उनका मेडिकल चेकअप होता है। सीएम हाउस का वीडियो भी सामने आता है, एक वीडियो सामने आता है जिसमें दिखाई देता है कि स्वाति अंदर जाती हैं। अठारह मई के दिन दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट पर विभव की गिरफ्तारी होती है और उन्नीस तारीख को अठारह तारीख को ही विभव कुमार को पांच दिन की पुलिस कस्टडी में भेजा जाता है पूछताछ के लिए। अब इक्कीस तारीख को क्या होता है, विभव को मुंबई ले गई है पुलिस, वहां पर ले जाया गया है। बाईस मई को केजरीवाल ने स्वाति पर अपनी चुप्पी तोड़ी, क्योंकि लगातार ये आरोप लग रहे थे कि जब मारपीट हुई उस वक्त केजरीवाल वहां पर बैठे थे। स्वाति ने पहली बार केजरीवाल पर सवाल उठाए। बाईस मई की ये टाइमलाइन आपको बता रहे हैं। ये तमाम चीजें जब वहां पर हुई तो स्वाति मालीवाल ने कहा कि केजरीवाल भी वहां पर बैठे हुए थे।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।